नमस्कार, मैं जितेंद्र चौधरी और आप देख रहे हैं the big why media. हम मौजूद हैं Jaipur lok sabha सीट पर। हम हमारे साथ हैं Bagru से दो बार के विधायक kailash chandra varma। हम इनसे जानेंगे भारतीय जनता पार्टी जो एक cadre बेस्ड पार्टी मानी जाती है कार्यकर्ताओं की, लगातार Jaipur सीट जीतती आ रही है। वर्तमान सांसद का यहाँ से टिकट कटा, मंजू शर्मा महिला को टिकट मिला। आ, कैसी तैयारियां हैं, चैलेंजिंग मानते हैं कि नहीं इस चुनाव को? प्रताप सिंह खाचरियावास पूर्व मंत्री कांग्रेस के प्रत्याशी हैं। नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है।
Big Why Media का भी मैं तहे दिल से हार्दिक स्वागत करता हूं, जो गांव गरीब किसान की आवाज तक आगे तक उठाती है। जहां तक Jaipur शहर का सवाल है, आपने देखा अभी हमारा बूथ मैनेजमेंट किस तरीके से हम काम करते हैं। भारतीय जनता पार्टी cadre based party और हिंदुस्तान नहीं विश्व की सबसे बड़ी पार्टी है। विश्व के सर्वोच्च नेता हमारी पार्टी के प्रधानमंत्री है और जिस तरीके से उन्होंने देश के प्रधानमंत्री रहते हुए एक विश्व के अंदर भारत की छाप को बड़ी मजबूती के साथ में करने का काम किया, 370 जैसी अनुच्छेद का खात्मा करके एक मैसेज दिया, राम मंदिर जैसी आस्था का केंद्र बना। उससे हम कह सकते हैं कि आने वाले समय के अंदर Jaipur शहर को हम बहुत लंबे मार्जिन से चुनाव जीतेंगे और जीतते हुए एक मैसेज देंगे कि राजस्थान के अंदर राजस्थान की राजधानी एक रिहर्सल के रूप में और आने वाले समय के अंदर जिस तरीके का बूथ मैनेजमेंट हमने किया है उसको देखते हुए हम कह सकते हैं कि आने वाले समय के अंदर एक बहुत, बहुत अच्छे अंतराल से हम सीट भी जीतेंगे और एक अच्छा मैसेज भी देंगे।
प्रताप सिंह खाचरियावास बड़े नेता हैं, आपके 8 सीटों पर से 6 विधायक भाजपा के हैं, किशनपोल और आदर्श नगर को छोड़कर जो कि कांग्रेस के हैं। प्रताप सिंह खाचरियावास ने जिस दिन नामांकन भरा उन्होंने कहा मुझे घर पे बुलाकर जहर दे के मार देना, लेकिन भाजपा का घमंड तोड़ना है। तो इतनी चैलेंजिंग भरी बातें, फिर राजपूत समाज बहुतायत में उन्होंने कहा मैं नहीं, आप लोग ये चुनाव हारेंगे, मुद्दों का चुनाव है। इससे इस ये चैलेंज नहीं लगता?
देखिए, चैलेंज तो कांग्रेस हर बार ही देती है और ये कांग्रेस की परंपरा रही है। आज़ादी के बाद में इतनी बड़ी पार्टी का ताश की पत्तों की तरह बिखर जाना, इतनी बड़ी पार्टी थी ना। प्रताप सिंह जी अपने आप को बहुत बड़े लीडर मानते हैं, कांग्रेस अपने आप को बड़ी पार्टी मानती थी। आज क्या हुई पार्टी की दशा, एक एक दल के साथ में जुड़ने के लिए तैयार हो गए। और जो व्यक्ति के ऊपर राजस्थान की विधानसभा का election हुआ और अपनी विधानसभा से 25,000 वोटों से चुनाव हार गए और फिर विकास का दावा करने वाली पार्टी कि आने वाले समय के अंदर सिविल लाइन राजस्थान का नेतृत्व करेगी, खैर ये उनका वक्तव्य है, वो क्या चाहते हैं। मगर भारतीय जनता पार्टी कभी भी यानी मोटे बोल नहीं बोलती, यूं कहूं। और उन्होंने अब तक जो माननीय प्रधानमंत्री जी की गारंटी में विश्वास किया, हमारे राजस्थान के लोकप्रिय मुख्यमंत्री जी ने जिस तरीके का वादा जनता के साथ में किया था, चाहे ईआरसीपी हो, चाहे एसआईटी का गठन हो, पेपर लीक जैसे मामले हो, बहुत सारे भ्रष्टाचार की नीतियों के ऊपर काबू करना, ये करना वो करना, तो भारतीय जनता पार्टी तो हमेशा जो मन के अंदर ठान ले उसको पूरा करती है। उसी का नतीजा है कि काम की गारंटी, काम होने की गारंटी, पूरा होने की गारंटी, ये प्रधानमंत्री जी का संकल्प है। हमारा बूथ मैनेजमेंट इतना मजबूत है कि आने वाले समय के अंदर हमारी जो आठ की आठ सीटों है, आठ की आठ सीटों के ऊपर भारतीय जनता पार्टी चुनाव जीतेगी, चाहे सामने कितना ही दिग्गज नेता हो, चाहे सामने कोई सी भी पार्टी हो। हम हमारे बूथ मैनेजमेंट के ऊपर हमारे को पूरा विश्वास है और उस विश्वास के साथ में कह सकते हैं कि Bagru से एक लाख से और जयपुर शहर से मंजू शर्मा आठ लाख वोटों चुनाव जीत के दिल्ली की लोकसभा में जाएगी।
राजनीति में अक्सर देखने को मिलता है पार्टी के बाहर से ज्यादा पार्टी के अंदर टकरारें होती है। आपके सांसद, वर्तमान सांसद रामचरण बोहरा, उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया था कि अगर तीन तीन बार दूसरे सांसदों को मौका मिल रहा है तो मुझे क्यों नहीं। उनका टिकट कटा, क्या उनके मन में कोई टीस नहीं है, वो पूरी तरह से पार्टी के साथ?
देखिए, दूसरे दिन से सांसदीय पार्टी के साथ लग गए थे। भारतीय जनता पार्टी की रीति नीति भी है, हमारी एक योजना रहती है कि भारतीय जनता पार्टी का मैं किसी सीट के ऊपर जाके चुनाव लड़ता हूं तो वो मेरी प्रॉपर्टी नहीं है। हमारी पार्टी cadre बेस्ड पार्टी है जिसमें नेशन प्रथम है, ठीक दूसरी है, व्यक्ति तीसरे नंबर के ऊपर है। हम उस उद्देश्य को लेके काम करते हैं कि गांव गरीब किसान की चिंता कैसे हो सकती है। कौन व्यक्ति कहता है इस बात को? हाँ, हो सकता है कि कभी कभार कोई बात ऐसी होती है जिन्होंने नेतृत्व किया, हल्की बारी कोई पीड़ा रहती है, मगर वो लंबी नहीं चलती पार्टी के अंदर। और उसी का नतीजा है कि लगातार कैंपेनिंग के अंदर, सम्मेलनों के अंदर, चाहे महिला सम्मेलन हो, युवा सम्मेलन, माननीय सांसद जी साथ रह के काम कर रहे हैं और उसका नतीजा भी आएगा।
पीड़ा शब्द का आपने जिक्र किया, आपके और रामचंद्र जी के बीच में कोई पीड़ा है?
देखिए, राजनीति के अंदर उतार चढ़ाव जीवन के अंदर चलते रहते हैं। कभी कभार कोई उतार आता है, चढ़ाव आता है, मगर समयबद्ध तरीके से बैठ के अगर कोई चीज का सॉल्यूशन हो जाता है तो एक अच्छी पहल होती है। वो पहल हमने देने की कोशिश की है और उस पहल का ही नतीजा है कि हम Bagru से पैंतालीस हजार से ज्यादा वोटों चुनाव जीते हैं।
पिछली बार भी जीते थे आप, किसान की बात की आपने कि बापूती नहीं है भारतीय जनता पार्टी में, आपको पहली बार टिकट मिला, चार ही बार चुनाव हुए शायद Bagru में डेलिमिनेशन के बाद आप चुनाव जीते, पिछली बार भी छियालीस हजार से, इस बार पैंतालीस हजार से। ये किसान का लड़का कैसे राजनीति में आया, कैसे वो मैडम वसुंधरा Raje जो राजनीति की धुरी मानी जाती थी राजस्थान में, कद्दावर नेता, उनकी आंखों का तारा बना, उनकी सरकार में पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी बना महज अट्ठाईस साल की उम्र में।
देखिए, मैंने जब राजस्थान यूनिवर्सिटी में स्टूडेंट पॉलिटिक्स में था, मैंने कॉलेज का election जब फाइट किया 2004 में, तो मेरे पिताजी गांव में आज भी खेती करते हैं, गौशाला चलाते हैं, मगर मेरा एक संकल्प था, इस गांव गरीब किसान की आवाज़ सबसे बड़ी पंचायत के अंदर कैसे जाए। तो मैंने इसको काम को स्टार्ट किया और काम को स्टार्ट किया तो बशर्ते हवाई फायर मैंने कभी नहीं की। मैंने गांव के अंदर, ढाणी के अंदर, गरीब के अंदर, शोषित के अंदर, वंचित के अंदर, पीड़ित के अंदर जा जाके उस आवाज को उठाने का काम किया जो आज दिन तक किसी ने नहीं उठाई। कांग्रेस ने डिलिमिटेशन के अंदर इसको कांग्रेसी सीट बना के छोड़ दिया था और बशर्ते एक चुनाव, हम जब 2008 का चुनाव फर्स्ट टाइम लड़ रहे थे, हमारे प्रत्याशी थे मैं भारतीय जनता पार्टी के, वो मैं तीन एक हजार वोटों चुनाव हार गए। 2013 के अंदर हम आए, लोगों ने कहा कि साहब कांग्रेसी सीट है कैसे निकाल पाओगे। चैलेंज था हमारे सामने, उस चैलेंज को हमने पूरा किया और चैलेंज को पूरा ही नहीं किया, राजस्थान के अंदर दूसरी या तीसरी बड़ी जीत थी हमारी, वोट ले जाने में हम दूसरे तीसरे नंबर के ऊपर रही। तो कभी भी योजनाबद्ध तरीके से अगर कोई चीज को लड़ा जाए, मैं आज पार्टी का तो तीसरी बार एमएलए हुई, पिछली बार election जरूर लूज कर गया मैं कुछ वोटों से, मगर भारतीय जनता पार्टी का पांच हजार वोटों से, तो भारतीय जनता पार्टी का तो एमएलए था।
पाँच हजार वोटों से
मैंने भामाशाह जैसी डॉक्यूमेंट्री के ऊपर जिसमें महिला प्रतिनिधित्व कर सकती है, युवाओं की इस बढ़ते हुए समाज विकास में क्या भूमिका रह सकती है उसके ऊपर, यस पीएचडी जिसके ऊपर मैं, मैंने की।
मास्टर्स किया जिसमें आप पीएचडी,
तो मैं बशर्ते कह सकता हूं कि मैंने माननीय वसुंधरा जी के नेतृत्व में उन वाली सरकार में बहुत अच्छे तरीके से जब विधायक के रूप में काम किया, तो बशर्ते ये बात बिल्कुल सही है कि एक सौ तिरसठ लोगों के अंदर फर्स्ट टाइम एमएलए को मौका मिलना स्टेट मिनिस्टर का एक बहुत बड़ी बात है, मगर मैंने उस जिम्मेदारी को बखूबी निभाया और राजस्थान के अंदर हर कोने के अंदर सरकार की नीतियां एक सौ इक्यासी के ऊपर अगर कोई ग्रीवेंसेज आती थी, चूरू, सीकर, झुंझुनू जैसे जिले के अंदर मैंने जाके काम किया और उस काम को हमेशा बढ़ाया ही, आज भी निरंतर बढ़ रहा है। भले ही मैं विधायक हूं हमारी पार्टी का और अच्छे तरीके से आज भी काम कर रहा हूं। आने वाले समय के अंदर ये बहुत सारे चैलेंजेस है, उस चैलेंजेस को पूरा करते हुए हम पूरा करेंगे। वसुंधरा जी उस समय हमारी मुख्यमंत्री थी तो हमने मिलके अच्छा काम किया, उनके साथ में अच्छा काम किया, फ्लैगशिप योजनाएं गांव गरीब किसान तक पहुंची, हमारे को भी अवसर मिला, उस अवसर को अच्छे तरीके से भुनाया और आगे भी अगर इस प्रकार का कोई अवसर मिलता है तो बड़ी मजबूती के साथ में पूरा करेंगे।
क्यों नहीं मिला अवसर, क्या कारण रहा? क्या मैडम से आपकी नज़दीकियों की वजह से जब आप एक्सपीरियंस नहीं थे तब भी आपको मौका मिला, आज आप एक्सपीरियंस्ड नेता हैं फिर भी आपको मंत्रिमंडल हो या कोई मौका नहीं मिला?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के अंदर हमारी एक योजना रहती है, उस योजना के तहत मैंने शुरू में बोला Bharatiya Janata party cadre based party है। हम विधायक के रूप में भी उतना ही काम करते हैं जितना एक मंत्री बन के काम करते हैं और पार्टी की ये योजना रहती है, पार्टी कब किसको स्थिति के अंदर जिम्मेदारी दे दे, ये किसी को पता नहीं रहता। आपको भी पता है, हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी का, माननीय अमित शाह जी का, हमारे जेपी नड्डा संगठन के माननीय सीपी जोशी जी का, राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का। तो पार्टी की एक योजना, योजनाबद्ध तरीके से पार्टी चलती है। पार्टी ने अवसर दिया, काम किया, आगे भी अवसर देंगे, काम करेंगे। तो पार्टी हमारी तीन सौ पैंसठ दिन चलने वाली पार्टी है, चौबीस घंटे काम करती है। और पार्टी के अंदर मैंने पहले ही कहा कि नेशन प्रथम है, टी सेकंड नंबर के ऊपर है और व्यक्ति, और पार्टियों के अंदर व्यक्ति पहले है, पता नहीं क्या है, देश के बारे में सोचते हैं कि नहीं सोचते हैं। मगर जब मैंने पार्लियामेंट सेक्रेटरी स्टेट मिनिस्टर रहते हुए काम किया था तो एक बहुत अच्छा मैसेज राजस्थान के अंदर गया था। आगे भी पार्टी कोई जिम्मेदारी मेरे को देती है तो मैं अनुभव के साथ में उसको पूरा करने के लिए तैयार हूँ।
आपने कहा गरीब की बात की, किसान की हर मुद्दे पे बात की कि मुद्दे की राजनीति करते हैं। Bagru में पानी की समस्या, बिलासपुर बीसलपुर डैम, आपके पूर्व विधायक जो हैं उनका भी स्टेटमेंट जब उनकी गवर्नमेंट के चार साल पूरे हुए तो पूछा गया तो उन्होंने कहा बिल्कुल ये अच्छी मांग है लेकिन पूरी नहीं कर पाए। क्या विजन है आपका उसको लेकर, कहाँ तक वो संभव होगी, कब वो पूरी होगी और Bagru के लोगों को पानी मिले?
देखिए, तेरह में इस बीसलपुर की योजना को हम ही लेके आए थे। माननीय वसुंधरा जी की गवर्नमेंट थी और सांवरमल जी हमारे पीएचडी मिनिस्टर थे उस समय, मेरे को आज भी याद है। इस योजना को बनाने के लिए हमने पहले सर्वे कराया, पूरा एक सौ चौवालीस गांव, एक हजार ढानियां और इक्कीस हमारे नगर निगम के वार्ड। सर्वे के बाद में इसकी डीपीआर बनाई, डीपीआर बनाने के बाद में जमीन अलॉटमेंट कराई, जमीन अलॉटमेंट कराने के बाद में इसका बजट प्रावधान हमने किया और सारा करने के बाद में कंप्लीट पानी की टंकियों का भी काम चालू हो गया जगह जगह। मगर अठारह के अंदर बदनसीब रहे कि हम सरकार के अंदर नहीं आ पाए, मैं भी चुनाव हार गया।
वही क्या कारण था? आपने कहा ईआरसीपी की डीपीआर भी उस समय बन गई थी, बीसलपुर की डीपीआर भी बन गई थी, जल स्वावलंबन योजना हो बड़ी सफल रही, विदेशी सरकारों ने उसको कॉपी किया, भामाशाह हो या राष्ट्रीय योजना हो, इतनी योजना, तमाम योजनाओं के बावजूद क्या ऐसे कारण रहे आपकी सरकार गई, आप भी पाँच हजार वोटों से ही चुनाव हारे।
देखिए, उस समय ईआरसीपी की भी योजना बनी थी, बीसलपुर की भी योजना बनी थी, एमजेएसए एक ऐसी जल स्वावलंबन योजना थी जो बहुत लोगों ने उसको सराहा था और उसी के तहत हम कह सकते थे कि बीसलपुर जैसी योजना को कांग्रेस ने अटकाया, लटकाया, भटकाया, केवल ये कह के कि ये भारतीय जनता पार्टी की योजना है, ये कह के कि विधायक कैलाश वर्मा था उस समय ये लागू हुई थी, वो उसको रोका, पांच साल निकाल दिया आनन फानन के अंदर। अगर कांग्रेस ने बीसलपुर के ऊपर एक लाइन चलाई, एक कागज चलाया तो मैं बैठा हूं जवाब देने के लिए, बिल्कुल मेरे पर सामने आई। अब भारतीय जनता पार्टी की माननीय भजनलाल जी के नेतृत्व वाली सरकार वापस से आई है, हम मिलके पूरी तरीके से इसका जो प्रावधान था उसको पटल के ऊपर लेके आए, उस काम को वापस हमने चालू कर दिया। अभी एक फेज का जगतपुरा के अंदर टंकियों का हमने उद्घाटन किया था और यहाँ मदाऊ तक, नौतमपुरा तक, जयसिंहपुरा तक लाइनों का काम चल रहा है और बशर्ते हम इसको दो ढाई साल के अंदर बीसलपुर को एक सौ चौवालीस गांव, एक हजार ढाणियों के अंदर पानी देने का काम करेंगे, भारतीय जनता पार्टी करेंगी। ईआरसीपी का इतना बड़ा मामला था, तेरह जिलों के अंदर पानी बन देने का काम, सिंचाई युक्त पानी भी होगा, पीने युक्त पानी भी होगा, और सब मिलके इस काम के अंदर लग गए। माननीय मुख्यमंत्री जी और हमारे जल शक्ति मंत्री माननीय गजेंद्र सिंह जी के नेतृत्व के अंदर हमारे एमपी के जो मुख्यमंत्री है उनके जो एमओ हुआ है, उसे कह सकते हैं कि माननीय प्रधानमंत्री जी जो गारंटी वाली सरकार है वो गारंटी भी देती है, पूरा भी करती है और होने की भी गारंटी देती है। तो ये आने वाले समय के अंदर दोनों जो बीसलपुर हो चाहे ईआरसीपी, उसको भारतीय जनता पार्टी पूरा करेगी।
आसान ज्यादा कब सहज महसूस होता था काम करने में, 2013 से 18 कार्यकाल या अब का?
देखिए, जब जब अनुभव का विस्तार होता है, अनुभव एक ऐसी चीज है जो कभी रात को बारह बजे भी ली जा सकती है, कभी भी लिया जा सकता है। और काम से कभी मैं जी नहीं चुराता था। मेरे को राजस्थान में सबसे युवा विधायक बनने का भी गौरव मिला, युवा मिनिस्टर भी रहा मैं। तो काम की कभी उम्र नहीं होती, काम तो कभी भी व्यक्ति अपनी कलम उठाए। मैं सुबह पाँच बजे उठता हूँ, कागज उठाता हूँ, पेन लेता हूँ और काम के लग पड़ता हूँ। तो ये मेरी आदत के अंदर भी है, स्वभाव के अंदर भी है। और जब मैं मिनिस्टर था, एमएलए था, जब मेरा अनुभव के माध्यम से काम करता था, आज भी अनुभव के माध्यम से काम कर रहा हूँ, मगर उस समय का अनुभव अभी काम आ रहा है मेरे।
राजनीति में तो आप हैं ही, राजनीति के आपने काम सब कुछ बताया, युवा विधायक हैं, मनुष्य हैं अपने आप में, राजनेता के अलावा मनुष्य के शौक होते हैं, आ, कुछ अपना जीवन होता है, युवा हैं आप, क्या शौक है आपके? ये जो नेताओं की अमूमन टैगलाइन है, जनता की सेवा को जीवन समर्पित है, उसके इतर।
देखिए, मैं हमेशा एक पर्यावरण के प्रति मेरा बहुत पेड़ लगाना, ग्रीनरी लगाना, स्वच्छ भारत मिशन के तहत जो माननीय प्रधानमंत्री जी का संकल्प है, बिल्कुल स्वच्छ हमारा Bagru रहे, और इस योजना को मैं काफी अपने आप में भी मानता हूं, आगे भी बढ़ाने का काम करता हूं। ये मेरा शौक है, साफ सुथरा रहना, साफ सुथरे काम करना, साफ सुथरी योजनाओं के बारे में लोगों को समझाना, और दूसरी चीज डॉक्यूमेंट्री तैयार करना। मैंने पिछले कार्यकाल के अंदर BJP once more Modi once more का एक गाना लॉन्च किया था, उसको काफी सारे लोगों ने अप्रिशिएट भी किया। और मेरी डॉक्यूमेंट्री बनाने के पीछे बहुत सारी चीजें रहती है, मैं ये काम करता रहता हूँ। कहीं गाने की छोटी मोटी डॉक्यूमेंट्री बना दी, अभी मैं फिर से लौट के आऊंगा, मेरा वादा है। Bagru के अंदर एक गाना मैंने लॉन्च किया, और गाना बनाना मेरी फितरत के अंदर है, मैं हमेशा करता रहता हूँ। आगे भी अभी BJP के लिए जो योजनाएं हैं उसका एक मेरी शूटिंग चल रही है, अभी जल्दी ही एक गाना लॉन्च करूंगा। उसमें एक मेरी हॉबी है ये काम करने की, जिसको मैं पहले भी करता था, आज भी करता हूँ।
लोकसभा चुनाव को मद्देनजर रखते हुए एक संदेश राजस्थान या आपके लोकसभा, विधानसभा, लोकसभा क्षेत्र की जनता।
देखिए, Bagru विधानसभा क्षेत्र की जनता से मेरा हाथ जोड़ के विनम्र अपील है आपके चैनल के माध्यम से कि आने वाली 19 तारीख को भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में मतदान करें। माननीय नरेंद्र मोदी जी का जो संकल्प है कि फिर एक बार मोदी सरकार, अब की बार 400 पार के नारे में Bagru विधानसभा क्षेत्र का भी कार्यकर्ता कहीं पीछे नहीं रहेगा। आओ हम सब मिलके इस विधानसभा से माननीय मंजू शर्मा को एक लाख से भी ज्यादा मतों से चुनाव जीता है, Jaipur लोकसभा से आठ लाख मतों से चुनाव जीता है, जिसमें युवा, महिला, किसान, गरीब, शोषित सभी वर्ग मिलकर काम करे। यही मेरा संदेश है। धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका। ये थे हमारे साथ Bagru से दो बार के युवा विधायक Dr Kailash Chand Verma. बने रहिए हमारे साथ लोकसभा के और अपडेट्स के लिए। हम इनसे दोबारा मिलेंगे इनके डॉक्यूमेंट्री सॉन्ग रिलीज होने के बाद, उसके बारे में।